जैसी सोच वैसी मौत। एक शहर में एक खूंखार अपराधी रहता था। उस अपराधी ने हजारों बेगुनाहों की जान ली थी। बहुत लंबे समय बाद वह अपराधी पुलिस के हत्थे चढ़ा था। उस अपराधी को उस शहर की अदालत ने फांसी की सजा सुनाई। फांसी की सजा सुनाने के बाद अपराधी यह सोचने लगा कि मैंने ना जाने कितने लोगों की जान ली है, शायद मुझे फांसी की सजा मेरे कर्मों के कारण मिली है। वहां के साइंटिस्ट एवं रिसर्च टीम को यह बात का पता चला। तब उन्होंने वहां के न्यायाधीश से जाकर एक बात कही। वहां के साइंटिस्ट ने न्यायाधीश से कहा कि वह अपराधी की मौत आप फांसी से करने वाले हैं, क्यों ना हम उसकी मौत दूसरे तरीके से करें जिससे वह अपराधी को मौत की सजा भी होगी एवं हमारा एक्सपेरिमेंट भी टेस्ट हो जाएगा। वहां के न्यायाधीश ने एक्सपेरिमेंट के बारे में जानने की सोची। दरअसल एक्सपेरिमेंट यह था कि उस अपराधी को फांसी की सजा ना देकर एक जहरीले सांप से कटवाया जाए। न्यायाधीश ने सोचा कि अपराधी की मौत किसी भी प्रकार से हो रही है एवं देश के साइंटिस्ट अपना एक्सपेरिमेंट भी कर रहे हैं, तो उन्होंने कोई आपत्ति नहीं जताई। सांप से कटवाए जाने की बात उस अपराधी को भी बताया गया। वह अपराधी अब गहरे चिंतन मनन में चले गया और अपने अंदर ही अंदर इतना सहम गया कि मैंने ना जाने कितने लोगों की जान ली है, अब परमात्मा शायद मुझे इस तरह ही मौत देना चाहता है। अब दूसरे दिन सभी साइंटिस्ट एवं रिसर्च टीम ने वह अपराधी को एक बंद कमरे में अपने साथ लेकर चले गए और वह अपराधी को एक कुर्सी से बांधकर उसके आंखों में काली पट्टी बांध दी। थोड़ी देर बाद उस अपराधी को दो पिन चुभाया गया। उस अपराधी को लगा कि अब मुझे सांप ने डस लिया है और वह आधे घंटे में मर गया। दोस्तों, अब आपके मन में यह सवाल जरूर आ रहा होगा कि केवल पिन चुभाने भर से कोई कैसे मर सकता है, लेकिन उस अपराधी के दिमाग में नेगेटिव थॉट्स इतने घर कर चुके थे कि मुझे अब मरना है, मुझे मरने से कोई नहीं बचा सकता। इसलिए जब उसे पिन चुभाया गया तब उसके दिमाग में सिग्नल देना चालू कर दिया कि तुम्हें सांप ने काट लिया है और धीरे-धीरे तुम्हारे शरीर में सांप का जहर फैल रहा है और तुम मर रहे हो। यह सोच सोच कर कुछ देर बाद अपराधी मर गया। तो देखा दोस्तों, नेगेटिव थॉट्स आपको मार सकती है, इसलिए हमेशा मोटिवेट रहे एवं अपने जीवन में किसी भी क्षण पर नेगेटिव थॉट्स आने ना दें।